नमस्कार दोस्तों, आप सभी का Eazy Study पर बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं Akshendra Tiwari और आज हम पढ़ने जा रहे हैं IUCN and Red Data Book के बारे में। तो दोस्तों, IUCN और Red data book पढ़ने से पहले मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि दोस्तों, यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसको लाइक और शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा और बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा। तो दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि एनवायरनमेंट की सीरीज चल रही है, तो दोस्तों अभी तक हमने चिपको आंदोलन, एपिको मूवमेंट और नर्मदा बचाओ आंदोलन, ये तीन मूवमेंट पढ़ लिए हैं। आज हम पढ़ने जा रहे हैं IUCN और Red data book के बारे में। तो IUCN जिसको, जिसका फुल फॉर्म है International Union of Conservation of Nature and Natural Resources, इसका हेडक्वार्टर मॉग्स स्विट्जरलैंड में है। इसको WCU यानी कि वर्ल्ड कंजर्वेशन यूनियन के नाम से भी जाना जाता है। दोस्तों IUCN इसलिए फेमस है क्योंकि ये Red data book नाम की और या फिर रेड लिस्ट नाम की एक बुक निकालती है। तो इस बुक में दोस्तों कुछ एनिमल्स, कुछ प्लांट्स और वहीं कुछ फंगस वगैरह के बारे में जानकारी दी होती है। तो दोस्तों इनके बारे में ये जानकारी रहती है कि ये इनकी पॉपुलेशन कितनी है या ये समाप्ति की ओर है कि नहीं है, इनमें रेयर, रेयर स्पीसीज कौन-कौन सी है, ये सब जानकारी दी होती है। तो ऐसे सात कैटेगरी में इसका डिवीजन किया गया है। फर्स्ट कैटेगरी है एक्सटिंक्ट कैटेगरी, शॉर्ट फॉर्म में इसको बोलते हैं EX। Second category है एक्सटिंक्ट इन द वाइल्ड या EW। Third category है critically endangered CR, endangered category EN, fifth category vulnerable VU, sixth category है नियर थ्रेटेंड या NT और सेवेंथ और लास्ट कैटेगरी है लीस्ट कंसर्न्ड। कहीं कहीं दोस्तों आपको इसकी ज्यादा कैटेगरीज भी देखने को मिलती हैं, लेकिन सेवन कैटेगरीज ये सभी मैक्सिमम जगह पे आपको सेवन कैटेगरीज ही देखने को मिलेंगी। एक्सटिंक्ट कैटेगरी ये है एक्सटिंक्ट और एक्सटिंक्ट इन द वाइल्ड, ये दो कैटेगरीज ऐसी हैं दोस्तों, इसमें वो चीजें, वो स्पीसीज आती हैं पेड़ पौधों की, जानवरों की, जो पृथ्वी पर अब नहीं है, पृथ्वी से लुप्त हो चुके हैं। मतलब ये केवल हमें किताबों में देखने को मिलेंगे या तो हमें इनके फॉसिल्स वगैरह मिले, जैसे कि इनकी हड्डियां वगैरह मिली, जैसे फॉर एग्जाम्पल हम डायनासोर का ले सकते हैं या वूली मैमथ का ले सकते हैं। तो ये कुछ ऐसे जानवर हैं, ऐसे एनिमल्स हैं जो अब पृथ्वी पर नहीं हैं, हम में से किसी ने भी इनको नहीं देखा, ये एक्सटिंक्ट हो चुके हैं, लेकिन इनके फॉसिल्स वगैरह के कारण हमें इनके बारे में पता चला है। तो अगली कैटेगरी है दोस्तों critically endangered, एंडेंजर्ड और वल्नरेबल। दोस्तों ये वाला जो ग्रुप है ये थ्रेटेंड ग्रुप या थ्रेटेंड कैटेगरीज के अंदर आता है।
इसके अंदर वो स्पीसीज आती हैं जानवरों की और पेड़ पौधों की जो फिलहाल में तो पृथ्वी पर हैं, लेकिन निकट भविष्य में यानी कि 15 से 20 साल बाद ये पृथ्वी पर नहीं रहेंगे या समाप्त हो जाएंगे। तो दोस्तों हमें इनको बचाना है और प्रोटेक्ट करना है, तो उसके लिए विभिन्न योजनाएं वगैरह चल रही हैं। जैसे कि आप जानते हैं tiger प्रोजेक्ट चल रहा है tiger को बचाने के लिए। और दोस्तों सिक्स्थ और सेवेंथ कैटेगरीज यानी कि नियर थ्रेटेंड और लीस्ट कंसर्न, ये जो है लीस्ट कंसर्न वाले ग्रुप में आते हैं, मतलब इनकी हमको ज्यादा चिंता करने की जरूरत नहीं है, ये पृथ्वी पर पर्याप्त मात्रा में है। जैसे कि गाय हो गई, भैंस हो गई, या ये अपना बोल सकते हैं अपन बकरी हो गई, तो ये लीस्ट कंसर्न है, मतलब ये पर्याप्त मात्रा में है। डॉग जो है ये बहुत ज्यादा है, कम नहीं है, तो इसलिए हमें इनकी ज्यादा चिंता नहीं है और ना ही हम इनका कुछ खास पॉलिसी इनके ऊपर ध्यान देते हैं या रिकॉर्ड मेंटेन करते हैं। तो, तो दोस्तों एक्सटिंक्ट कैटेगरी, एक्सटिंक्ट कैटेगरी वो कैटेगरी है, ये मैं बता चुका हूं, जो पृथ्वी से समाप्त हो चुकी है। थ्रेटेंड कैटेगरी वो कैटेगरी है जो पृथ्वी पे जो कैटेगरी मतलब इसके अंदर जो स्पीसीज हैं वो भविष्य में समाप्त हो जाएंगी पृथ्वी से। तो लगभग पच्चीस हजार कैटेगरी, पच्चीस हजार स्पीसीज जो हैं 2017 की रिपोर्ट के अनुसार ये थ्रेटेंड लिस्ट में आ चुकी हैं। दोस्तों Red data book का काम है कि ये ऐसी स्पीसीज को डिटेक्ट करती है, मतलब Red data book मेंटेन करने से ऐसी स्पीसीज डिटेक्ट हो जाती हैं क्योंकि विभिन्न सर्वे वगैरह होते हैं इसके कारण, और इसके वजह से गाइडलाइंस वगैरह भी जारी होती हैं, जिसके कारण ये स्पीसीज का प्रोटेक्शन भी होता है और ये समाप्त होने से बच जाती हैं। दोस्तों Red data book सबसे पहले रशियन गवर्नमेंट ने प्रकाशित की थी या प्रोड्यूस की थी बोल सकते हैं हम। तो रशियन गवर्नमेंट ने ये लगभग 1961 से 1964 के करीबन की थी, इसलिए इसको Russian red data book के नाम से भी जाना जाता है। दोस्तों Red data book में कुछ कंटेंट हैं जो कि अलग-अलग कलर से दिए हुए हैं, जैसे कि इसमें ब्लैक कलर एक्सटिंक्ट स्पीशीज के बारे में इंफॉर्मेशन देता है या एक्सटिंक्ट स्पीशीज के बारे में बताता है। रेड कलर का यूज उसके लिए हुआ है जो एंडेंजर्ड कैटेगरी है। एम्बर कलर का यूज वल्नरेबल कैटेगरी के लिए हुआ है। व्हाइट कलर का यूज रेयर कैटेगरी के लिए हुआ है। रेयर कैटेगरी वो कैटेगरी हो सकती है जो बहुत कम मात्रा में है या आ, हर जगह उनका जो इकोसिस्टम है वो नहीं पाया जाता है, हर जगह वैसी परिस्थिति नहीं बनती है कि वो स्पीसीज पैदा हो, केवल कहीं-कहीं जगह पर है। ग्रीन कलर का दोस्तों यूज होता है एंडेंजर्ड में जो पहले रहे थे, जो स्पीसीज पहले तो एंडेंजर्ड कैटेगरी में थी, लेकिन बाद में वो किसी न किसी प्रोजेक्ट के थ्रू या किसी न किसी कारण से बढ़ गई हैं अब, तो उसको एंडेंजर्ड से हटा दिया गया है, इसलिए उसके लिए ग्रीन कलर यूज किया जाता है। दोस्तों ग्रे कलर का यूज किया जाता है ऐसी स्पीसीज की कैटेगरी या ऐसी स्पीसीज के बारे में बताने के लिए जिनके बारे में हमें सफिशिएंट इंफॉर्मेशन नहीं है।
इनसफिशिएंट इंफॉर्मेशन है इनकी, जैसे कि हमें नहीं पता ये स्पीशीज कितनी है। इसके कई कारण हो सकते हैं दोस्तों, जैसे कि कई बार जो है ये सर्वे करना इतना आसान नहीं होता है, तो इससे पर्टिकुलर हमें एग्जैक्ट डेटा मालूम नहीं चलता है, या कुछ कुछ स्पीशीज़ हैं जो कहीं लुप्त हो गई हैं या हमारे आमने सामने नहीं दिखती हैं, तो इसलिए इनकी इंफॉर्मेशन नहीं है और इनको ग्रे कलर से शो किया जाता है। Advantages of red data book. Red data book के विभिन्न एडवांटेजेस हैं, जैसे Red Data Book हमें आइडेंटिफाई करने में मदद करती है रेयर और Engendered species के बारे में। Red Data Book मदद करती है हमें कैलकुलेट या एवेल्युएट करने में किसी भी पर्टिकुलर स्पीसीज की पॉपुलेशन के बारे में कि कोई भी स्पीसीज कितनी है, जैसे कि नील गाय कितनी है, या फिर हम बोल सकते हैं black buck की संख्या क्या है भारत में। तो ये Red Data Book के थ्रू ही हम सर्वे वगैरह करवाते हैं और इसी के थ्रू हम एक लिस्ट तैयार करते हैं, बुक मेंटेन करते हैं, उसमें ये पॉपुलेशन वगैरह लिखते हैं। थर्ड जो है एडवांटेज ये है कि Red Data Book से ये एक रिस्क जो है वो कम हो जाता है और एक रिस्क पता एस्टिमेट कर लेते हैं हम कि कौन-कौन सी कैटेगरी खत्म होने वाली है। चौथा पॉइंट है या चौथा एडवांटेज ये है Red Data Book से कि हमें Red Data Book के थ्रू एक गाइडलाइन जारी करने मिल जाती है Engendered species के लिए, ताकि हम उनको प्रोटेक्ट कर सकें। दोस्तों Red Data Book जैसे ही अपना रिकॉर्ड रिलीज करती है या IUCN अपना Red Data Book रिलीज करती है, तो जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है वो इसी की गाइडलाइंस को फॉलो करती है और विभिन्न गाइडलाइंस जारी करती है। जैसे आप तो कुछ ऐसी गाइडलाइंस वगैरह भी गवर्नमेंट जगह-जगह पर देती रहती है, जैसे बताती है कि हमें पेड़ नहीं काटने चाहिए। जैसे एक black buck का एक केस बहुत ज़्यादा फेमस हुआ था, आप जानते होंगे एक सेलिब्रिटी के बारे में। तो black buck को नहीं मारना है, उसके लिए गवर्नमेंट ने क्या बोलते हैं गाइडलाइंस जारी की है। इसके अलावा रूल्स भी बनाए हैं कि जो भी इनको मारता है तो उनके लिए सज़ा दी जाएगी, नियम बनाए हुए हैं और उनके लिए फाइनेंशियल पनिशमेंट भी रखा हुआ है। तो विभिन्न प्रकार की ऐसी चीज़ें गवर्नमेंट करती है ये Red Data Book की गाइडलाइंस को फॉलो करने के साथ साथ। दोस्तों Red Data Book के कुछ डिसएडवांटेजेस भी हैं, जैसे कि Red Data Book का पहला डिसएडवांटेज ये है कि इसमें जो इंफॉर्मेशन हमें प्राप्त होती है वो कंप्लीट इंफॉर्मेशन सभी चीज़ की नहीं रहती है। कुछ स्पीसीज ऐसी हैं जिनकी इंफॉर्मेशन इनकम्प्लीट रहती है। आप जानते हैं कि सर्वे करना कितना कठिन होता है, तो कुछ ऐसे जीव जंतु हैं या पेड़ पौधे हैं जो सब जगह नहीं दिख पाते या प्रॉपर इनकी जो है वो रिसर्च या सर्च नहीं हो पाती है, इस वजह से जो है इंफॉर्मेशन अनअवेलेबल रहती है या इनकम्प्लीटली अवेलेबल रहती है। सेकंड पॉइंट है कि Red Data Book में कुछ इंफॉर्मेशन, सारी इंफॉर्मेशन रिलायबल नहीं है, यानी कि रिलायबल का मतलब होता है विश्वसनीय या ट्रस्टेबल, जिस पे हम भरोसा कर सकें। जैसे कि कुछ जानवर हैं, जैसे कि हम बात करते हैं कोंढाना रैट की, तो अब जैसे इन जानवरों के बारे में पता लगाना कि वाकई में ये कितने हैं, ये बड़ा कठिन काम है। तो इसकी वजह से कुन किसी किसी चीज़ में या किसी किसी पेड़ पौधे में हम विश्वास नहीं कर पाते कि वाकई में क्या ये सही इन्फॉर्मेशन है या गलत इन्फॉर्मेशन है, क्योंकि हो सकता है उसका एक से ज़्यादा बार रिपीट कर लिया गया हो, उसको डेटा में ले लिया गया हो, या वहाँ तक डेटा लेने तक पहुँच ही ना पाए हों, अच्छे से डेटा नहीं ली पाए हों, तो ये सब बातें हो सकती हैं। इसलिए ये कंप्लीटली रिलायबल नहीं है कुछ कुछ स्पीसीज के बारे में इसकी इंफॉर्मेशन। थर्ड पॉइंट दोस्तों ये आ जाता है इसके डिसएडवांटेज में कि इसमें एनिमल्स के बारे में, प्लांट्स के बारे में और कुछ वैसे मैंने कई जगह ये भी पढ़ा है फंजाई वगैरह के बारे में भी इंफॉर्मेशन अवेलेबल रहती है Red data book में, लेकिन सारे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स के बारे में इंफॉर्मेशन नहीं रहती। और दोस्तों कैसे रहेगी ये भी बड़ी कठिन बात है, क्योंकि आप देखते हैं वातावरण में माइक्रो ऑर्गेनिज्म फैले ही फैले हैं। अभी जिस मोबाइल से मैं क्लास ले रहा हूँ वहाँ पे भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म, मेरे चश्मे पे भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म है, चेहरे पे भी होंगे, सब जगह माइक्रो ऑर्गेनिज्म है और उनको माइक्रोस्कोप से ही देखा जा सकता है, ये तो हम जानते हैं। तो इनके बारे में इंफॉर्मेशन रखना बड़ा कठिन है, तो इसलिए इसको हमने डिसएडवांटेज में शामिल कर लिया कि Red data book में सारे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स की इंफॉर्मेशन नहीं रहती है। दोस्तों इंडिया में Red data book जो है वो जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया और बॉटेनिकल सर्वे ऑफ इंडिया की मदद से मेंटेन की जाती है। जो Red data book है वो इंफॉर्मेशन प्रदान करती है और ये guidance of ministry sorry ministry of forest environment और क्लाइमेट चेंज के अंतर्गत और इनके गाइडेंस के अंतर्गत ही काम कर रही है। दोस्तों बात कर लेते हैं हम कुछ कैटेगरीज सॉरी कुछ स्पीसीज के बारे में जो critically endangered species के अंदर आती हैं। तो सबसे पहले ये इंडिया की बात चल रही है दोस्तों, तो सबसे पहले बात करते हैं जयपुर ग्राउंड गेको की। तो जयपुर ग्राउंड गेको जो है ये critically endangered कैटेगरी में आती है और ये लगभग ये पाई जाती है आंध्र प्रदेश वाले और उड़ीसा वाले एरिया में, ईस्टर्न घाट्स वाले एरिया में पाई जाती है। नेक्स्ट है दोस्तों Namdapha flying squirrel. Namdapha flying squirrel दोस्तों अरुणाचल प्रदेश में पाई जाती थी और ये या पाई जाती है और ये भी critically endangered कैटेगरी में शामिल हो गई है। थर्ड है ग्रेट इंडियन बस्टर्ड। तो ग्रेट इंडियन बस्टर्ड दोस्तों राजस्थान और डेक्कन पेनिनसुला में पाया जाता है और ये भी critically endangered कैटेगरी में शामिल है इंडिया में। अगला है कोलार लीफ नोज्ड बैट। तो दोस्तों ये भी कोलार डिस्ट्रिक्ट जो कि कर्नाटक में आता है और critically endangered कैटेगरी में ये भी शामिल है। अगला है घड़ियाल। तो दोस्तों घड़ियाल भी critically endangered कैटेगरी में आता है और ये गैंगेटिक रीजन में पाया जाता है। नर्म सॉरी जो अपना गंगा नदी के आसपास वाला एरिया है, नॉर्थ इंडिया वाला एरिया है, वहां पे ये पाए जाते हैं। Slender billed vulture, slender billed vulture जो है ये भी गैंगेटिक प्लेन में आता है और हिमाचल प्रदेश से वेस्ट बंगाल वाले पूरे एरिया में आ जाता है। ये भी critically endangered कैटेगरी में शामिल है।
अगला है मालाबार सिवेट। मालाबार सिवेट जो है ये भी वेस्टर्न घाट्स ऑफ कर्नाटक और केरला, मतलब वेस्टर्न कर्नाटक और केरला के जो, केरल के जो वेस्टर्न घाट्स वाला एरिया है वहां पर मालाबार सिवेट पाया जाता है और ये भी critically endangered कैटेगरी में शामिल है। पिजिम हॉग, पिजिम हॉग जो है ये आसाम तरफ पाया जाता है और ये भी critically endangered कैटेगरी में है। सोशिएबल लैपविंग जो है ये कच्छ वाले एरिया में, कच्छ वाले रीजन में आता है, ये भी critically endangered C, C R वाली कैटेगरी में शामिल है। अगला है हंगुल, ये कश्मीर का रेड डियर है बोल सकते हैं हम, और ये कश्मीर में ही पाया जाता है, इसके नाम से ही पता चल रहा है कश्मीर रेड डियर है ना, तो ये भी critically endangered कैटेगरी में शामिल है। दोस्तों अगली दो कैटेगरी, दो स्पीसीज मैं ऐसी बताने जा रहा हूं जो एक्सटिंक्ट हो चुकी हैं और बहुत ही पॉपुलर हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं एशियाटिक या फिर ईरानियन चीता की। तो दोस्तों एशियाटिक और ईरानियन चीता ये एक ऐसी स्पीसीज है जो बहुत सारे लोग इंडिया में ये समझते हैं कि आज भी अवेलेबल है, जबकि ऐसा नहीं है। हम जिसको देखते हैं वो असल में लेपर्ड है, चीता नहीं है। चीता के सामने आंखों पे दो काले काले धब्बे रहते हैं और इसका थोड़ा सा शेप साइज में थोड़ा बदलाव रहता है लेपर्ड से, और ये बहुत ज़्यादा तेज दौड़ता है, ये सब तो आप जानते ही हैं। तो चीता जो है वो 1952 से इंडिया में लुप्त हो चुका था, एक्सटिंक्ट हो गया था इंडिया से। अभी सुनने में ये आ रहा था कि मध्य प्रदेश में कि चीता को साउथ अफ्रीका से बुलवाया जा रहा था। अब बात करते हैं हम पिंक हेडेड डक की। तो पिंक हेडेड डक जो है दोस्तों ये भी 1949 में ये भी एक्सटिंक्ट हो चुका है, लुप्त हो चुका है। तो उम्मीद है करता हूं दोस्तों कि आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। तो दोस्तों इसके साथ साथ लास्ट में ये थोड़ा सा ये ज्ञान देना चाहूंगा कि हमको ये कैटेगरीज को या स्पीसीज को बचाने के लिए हमें ये करना होगा और हमें प्रयास करना होगा कि ये सारी चीज जो जो स्पीसीज हैं वो एंडेंजर्ड और एक्सटिंक्ट स्पीसीज कैटेगरी में ना आए। तो उसके लिए हमें शिकार वगैरह छोड़ना होगा या जो भी लोग शिकार कर रहे हैं उन लोगों को रोकना होगा, या कुछ ऐसे कड़े नियम जो हैं वो फॉलो करने होंगे, या सरकार से हमें वो करना होगा, अपील करना होगा कि कड़े नियम बनाए जाएं। और दोस्तों हमारा काम है कि इन्वायरमेंट को हम प्रोटेक्ट करें, कंजर्व करें, तभी हमारा जो है देश जो है और वर्ल्ड जो है ये सुरक्षित रहेगा और सभी के लिए रहने के लिए रहेगा। ऐसे बहुत से प्रोजेक्ट्स भी चल रहे हैं दोस्तों, जैसे कि tiger प्रोजेक्ट चल रहा है और राइनो को बचाने के लिए भी बहुत से प्रयास चल रहे हैं। वाइट राइनो था वो भी समाप्ति के नज़दीक आ गया है और बहुत से प्रोजेक्ट्स वगैरह चल रहे हैं। तो दोस्तों हमारा भी काम यह है कि हमें भी अपना पूरा पूरा सहयोग देना है इन सब चीज़ों में, और एक अच्छे नागरिक होने के नाते हमें अपने देश की, हमें अपने राष्ट्र की और यहाँ के पूरे एनवायरनमेंट की रक्षा करनी है। तो thank you दोस्तों, और अगले वीडियो में फिर से मिलेंगे। वीडियो पसंद आया तो लाइक करना, शेयर करना मत भूलिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।